अक्सर लड़कियों के मन में यही ख्याल आता है कि उनके पास भी बड़ी बड़ी कारे हों, उनके पास भी आली शान घर हो अपनी इनी ख्वाईशों को पूरा करने के लिए ये लड़कियां अक्सर दिल्ली या मुंबई जैसे बड़े शहरों की तरफ रुख करती हैं दरसल इस रिपोर्ट में हम आपको ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आज हम आपको एक कैसी लड़की के बारे में बताने वाले हैं जो अपना सपना पूरा करने के लिए दिल्ली से मुंबई शहर आ गई इससे पहले कि हम आपको इस लड़की के बारे में ज़्यादा जानकारी दे आपको बता दे कि हम जिस लड़की की बात कर रहे हैं उनका नाम है इस्मृती इरानी आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह से इस्मृती मलगोत्रा, इस्मृती इरानी बनी और किस तरह से उनकी शाधी मुंबई में हुई आपको बता दे कि इस्मृति दिल्ली से बार्मी पास करके अपनी रूडवादी परिवार की सोच से आगे निकल कर मॉडलिंग करने के लिए मुंबई जाती है वहाँ खूब इस्ट्रेगल करती है इतना ही नहीं उन्हें रेस्टोरेंट में काम भी करना पड़ता है मुंबई जैसे महगे शहर में वह पेइंग गिफ्ट बन कर रहती है इसी दोरान एक अमीर पार्सी लड़की उनकी खास दोस्त बन जाती है उस अमीर पार्सी लड़की का मन मोना इरानी था जिसका अपनी दोस्त की तकलीफू को देखकर दिल पसीज सा उठा करता था और वो उसे अपने घर लेकर आई ताकि उसकी परिशानी को कम कर सके लेकिन शायद उसे नहीं पता था कि वो जिस लड़की को अपने घर लेकर आई है वो ही उसका घर तोड़ देगी आपको बता दे कि स्मृति मलखोत्रा अपना बोरिया विस्तर लेकर अपनी पार्सी सहेली मोना इरानी के विशाल खांदानी बगले में रहने चली गई थी वहाँ इस्मृति को पता चलता कि उनकी सहेली मोना इरानी के पती जुबिन इरानी कोई मामोली शक्स नहीं बलकि फिरोज साह मोदरेज का भांजा है और टाटा खांदान में इसकी बहन ब्याही है और गोबा मुंबई, नौसारी और एहंदाबाद में इनकी कई हजार एकर प उस समय बाद जुबिन ने अपनी पतनी मोना इरानी को तलाग देकर पंजाबी अभिनेत्री इस्मृति मलहूत्रा से शादी कर ले और मजबूरन मोना को अपने घर से बाहर जाना पड़ा साल 2001 में इस्मृति ने शादी शुदा जुबिन इरानी से शादी कर ली और उसी साल उन्हें एक बेटा हुआ जिसका नाम उन्होंने जवहर रखा सिदंबर 2003 में उन्हें एक बेटी हुई जिसका नाम जोईश है बताते चले कि इस्वर्ती इरानी सोनियल की सोतेली मा है शेनियल जुबीन इरानी और उनकी पहली पत्नी मोना इरानी की बेटी है SPN 9 News Rome से राहूल की रेपोर्ट